दोस्तों, अगर आप लोग angel one में अकाउंट ओपन करना चाहते हो और चाहते हो कि आप लोग को angel one account open करने के साथ साथ पाँच सौ रुपये का बोनस मिले और आपका अकाउंट तुरंत एक्टिवेट हो जाए, तो आप लोगों को एक छोटा सा प्रोसेस को फॉलो करना है। तो आप लोगों को पहले यहाँ पर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। तो आप लोगों को पहले इस वीडियो को यहाँ पर आप लोग कुछ इस तरह से देख रहे होंगे, आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन कर ले, यहाँ पर आप लोग को एक लिंक मिल जाएगा, लिंक मिल जाएगा angel one का। अगर आपने angel one ऐप डाउनलोड कर रखा है तो उसे डिलीट कर दीजिए। आपको इस लिंक से यहाँ पर जाकर के angel one को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना। देखिए मैं आपके सामने लिंक पर क्लिक करता हूँ और जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे ये थोड़ा सा लोडिंग लेके आपको रिडायरेक्ट कर देगा गूगल प्ले स्टोर पर और angel one ऐप ओपन हो जाएगा। तो आपको पहले angel one ऐप को डिलीट कर लेना है, फिर उसके बाद यहाँ पर आके इस लिंक से डाउनलोड करना है। अब यहाँ पर आपको डाउनलोड कर लेना है, मैं डाउनलोड कर लेता हूँ, वीडियो को फास्ट कर देता हूँ जब तक ये डाउनलोड हो रहा है। डाउनलोड होने के बाद अब आप लोगों को यहाँ पर ओपन कर लेना है इस ऐप को। ओपन करने के बाद गाइज अब आप लोगों के सामने थोड़ा सा लोडिंग लेके एक पेज ओपन हो जाएगा। लॉगिन और साइन अप दो बटन आ रहा है, साइन अप पर क्लिक कीजिए क्योंकि आप लोग एक नया अकाउंट ओपन कर रहे हो। अब आप लोग को यहाँ पर एक mobile number डालना है जो आपके आधार कार्ड से लिंक हो। आप लोगों को ध्यान रखना, आप उसी का angel one में अकाउंट बनाइएगा जिसका यहाँ पर तीन चार डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल है। वो अठारह से ऊपर होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, उसका आधार कार्ड होना चाहिए और बैंक डिटेल होनी चाहिए। ये सब आपको होना चाहिए। फिर आपको यहाँ पर mobile number डालना है जो आधार से लिंक हो। यहाँ पर Referral code का जो ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर आपको कोड डालना है ए बी ए एम एम, ये कोड डालना है। ये कोड डालने से गाइज आप लोगों को यहाँ पर चार बड़े बड़े बेनिफिट्स मिलेंगे। आपका अकाउंट इंस्टेंट एक्टिवेट हो जाएगा, आपको पाँच सौ रुपए का बोनस मिलेगा और आपको Lifetime Free Delivery Trades पर कोई भी brokerage चार्ज नहीं लगने वाला, लाइफ टाइम फ्री रहेगा। और चौथा बेनिफिट है, आप लोग किसी को रेफर करोगे तो आप लोगों को पाँच सौ रुपए का या हजार रुपए का वाउचर आएगा, स्कीम पर डिपेंड करता है। तो ये चार बेनिफिट्स मिलेंगे आपको। यहाँ पर ये कोड के ऑप्शन पर ये डाल देना फुल कैपिटल लेटर पे ए बी ए एम एम। फिर उसके बाद आप लोगों को नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है, नीचे ब्लू कलर का बटन है जो। फिर यहाँ पर आप लोगों को ग्रांट परमिशन पर क्लिक करना है। ग्रांट परमिशन पर क्लिक करने के बाद आपको while using the app allow कर देना है इन सब परमिशन को, क्योंकि एसएमएस आएगा अब आपके यहाँ पर mobile number पर। ओटीपी आता है, आपको ओटीपी डालने में कोई भी यहाँ पर टेंशन नहीं लेना है सिक्योरिटी का, क्योंकि ये angel one इंडियन गवर्नमेंट से वेरीफाइड है। यहाँ पर देखिए अब आपको नीचे ब्लू कलर के बटन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप लोग अपना फुल नेम डालना है। देखिए mobile number दिख रहा है और फुल नेम यहाँ पर डालना है, जिसका आप लोग अकाउंट ओपन कर रहे हो उसका फुल नेम डालेगा, पूरा नाम। और नीचे कोड के ऑप्शन पर आपको ए बी ए एम एम डालना है। पहले से डाला हो तो कोई बात नहीं है, नहीं तो डाल दीजिएगा। यहाँ पर मैं नाम डाल देता हूँ। फिर आप लोगों को नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। ध्यान रखना ये तीनों फिर यहाँ पर सेक्शन फिल रहने चाहिए। अब यहाँ पर आपसे जीमेल आईडी मांगेगा, आपको कोई भी जीमेल आईडी अपने मोबाइल की सिलेक्ट कर लेना, आपके सामने खुल जाएगी। जो आपने angel one में आज तक ना लगाई हो वो चूज कीजिएगा, कोई भी मैं चूज कर लेता हूँ। और फिर उसके बाद आपके सामने पैन कार्ड का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर पैन कार्ड नंबर डालना है। मैं आपको पहले ही बता दूं सारी डॉक्यूमेंट सेम पर्सन की डालिएगा, किसी एक पर्सन की जिसका आप लोग अकाउंट ओपन कर रहे हैं। यहाँ पर मैं पैन कार्ड नंबर डाल देता हूँ। अगर आप अठारह साल के नहीं, आपका पैन कार्ड नहीं, आप अपनी फैमिली में किसी और का अकाउंट खोलिए, उसकी सारी डिटेल्स डालिएगा यहाँ पर।
अगर आप कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर करते हैं, केवाईसी में मिस्टेक करते हैं, तो आपको सामने से angel one टीम से कॉल आएगा, वो आपका प्रोसेस करा देंगे। अब यहाँ पर सबमिट पर मैं क्लिक कर देता हूँ पैन कार्ड नंबर डालने के बाद, और फिर थोड़ा सा लोडिंग लेने के बाद आपके सामने एक और नया पेज ओपन हो जाएगा डिजी लॉकर का। यहाँ पर देखिए, अब आपको ये टिक कर देना है इस बॉक्स को, ये बॉक्स बना हुआ है, इस पर टिक कर दिए, क्लिक कर दीजिए तो टिक हो जाएगा। फिर आपको ये ब्लू कलर के बटन पर क्लिक कर देना है। देन गाइस आप लोगों को यहाँ पर देखिए एंटर your Aadhaar number. अब आप लोगों को जिसका आप अकाउंट ओपन कर रहे हो उसका आधार नंबर डाल दीजिएगा यहाँ पर, और नेक्स्ट के बटन पर नीचे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर आपके आधार नंबर पर आएगा ओटीपी, जो आपके आधार कार्ड से लिंक्ड है mobile number, उसका ओटीपी आएगा, तो वो ओटीपी यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। आपको ऊपर दिख भी रहा है कौन सा नंबर है, लास्ट के फोर डिजिट दिखते हैं नंबर के। अब यहाँ पर सबमिट पर मैं क्लिक कर देता हूँ ओटीपी डालने के बाद। फिर यहाँ पर आपको डिजी लॉकर का पिन डालने को बोलेगा। अगर आपका डिजी लॉकर में अकाउंट नहीं है तो आपको यहाँ पर बनाने को बोलेगा अकाउंट। अगर आपका पिन आपको याद है, बना हुआ अकाउंट, तो यहाँ पर पिन डाल दीजिएगा, नहीं तो फॉरगॉट पिन पर क्लिक करके डिजी लॉकर का पिन आप फॉर रीसेट कर सकते हैं। अगर ये डिजी लॉकर के स्टेप पे कोई प्रॉब्लम जाए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने इंस्टाग्राम का लिंक दिया, वहाँ पर कॉन्टैक्ट कीजिएगा, मैं आपका ये प्रॉब्लम भी फिक्स करवा दूंगा। नहीं तो आप फॉरगॉट पिन पर क्लिक करके पिन को चेंज कर लीजिएगा, फिर डालिएगा। यहाँ पर काफी लोगों में क्रिएट पिन का ऑप्शन आएगा, तो क्रिएट कर लीजिएगा कोई भी पिन, और फिर उस पिन को याद रखिएगा, वो आपका डिजी लॉकर का पिन बन जाएगा। तो यहाँ पर मैं पिन डाल के नेक्स्ट के बटन पर नीचे ग्रीन कलर के डन के बटन पर क्लिक कर देता हूँ। अगर कोई प्रॉब्लम जाए तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं आपका यहाँ पर कमेंट का विद इन फाइव मिनट्स रिप्लाई जरूर करूंगा। नाउ गाइस आप लोगों को यहाँ पर अलाउ के बटन पर क्लिक करना है, कुछ यहाँ पर डिटेल्स दिख रही हैं। फिर इसके बाद अलाउ के बटन नीचे ब्लू कलर का बना हुआ है, उस पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर थोड़ा लोडिंग ले रहा है तो आपको वेट करना है। फिर आपके सामने देखिए यहाँ पर फोन पे यूपीआई वगैरह है, तो आपको यहाँ पर ऐड बैंक अकाउंट मैनुअली पर क्लिक कर देना, जो मैं एरो की हेल्प से आपको दिखा रहा हूँ। फिर अब आप लोग जिसका अकाउंट ओपन कर रहे हो उसका बैंक अकाउंट नंबर डालना है, दोबारा नंबर डालना है, फिर आईएफएससी कोड डालना है। आपको ये सब चीजें पासबुक के सामने दिख जाएंगी, जिस, जिसका भी आप अकाउंट खोल रहे हैं उसी की बैंक डिटेल्स आपको यहाँ पर डालनी है। उसकी पासबुक के सामने ये सारी डिटेल मिल जाती है। मैंने फिल कर दिया और ये वेरीफाई कर रहा है और ये वेरीफाई भी हो गया। अब यहाँ पर get click selfie open camera का बटन बना हुआ है नीचे, उस पर क्लिक कर दीजिए। ओपन कैमरा पर आपको क्लिक करना है और ये परमिशन अलाउ कर देना कैमरे की। अब आप लोगों को सेल्फी लेना उस पर्सन का जिसका आप लोग अकाउंट ओपन कर रहे हैं। ये जस्ट केवाईसी वेरिफिकेशन के लिए सेल्फी मांगता है। अगर आपका इनकेस कैमरा ओपन नहीं होता है तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स की वीडियो में दिया हुआ है, वहां पर जाइए उस वीडियो को देखिए अगर कैमरा ओपन नहीं हो रहा है तो। यहाँ पर मैंने सेल्फी ले लिया। अब आप लोग ब्लू कलर के बटन पर नीचे क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने यहाँ पर देखिए सबमिट करने को आएगा सिग्नेचर, तो आपको अपनी फिंगर की हेल्प से सिग्नेचर कर देना है। जिसका आप अकाउंट खोल रहे हैं उसका आप सिग्नेचर कर दीजिएगा। फिर यहाँ पर आप लोग अपना बैंक अकाउंट में जो लिंक्ड है नंबर वो डालना है और यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करना है नीचे।
Then guys आप लोगों को यहाँ पर उस नंबर पर आएगा ओटीपी, जो आपने नंबर डाला है बैंक अकाउंट से जो आपके लिंक है वो वाले नंबर पर आएगा ओटीपी, तो आपको ओटीपी सबमिट कर देना है फिल करके। इतना करने के बाद अब आप लोगों को यहाँ पर देखिए लिंक एज प्रोवाइड कंसेंट ये बना हुआ है ब्लू कलर का बटन, आप लोगों को उस पर क्लिक कर देना है। फिर आपके मोबाइल पे अगेन एक और बार आएगा ओटीपी, तो आपको वो ओटीपी यहाँ पर डालना है और सबमिट कर देना है। नीचे ब्लू कलर के बटन पर मैं ओटीपी फिल कर देता हूँ, मेरे में जैसे ही आता है, और यहाँ पर ब्लू कलर के बटन पर मैंने क्लिक कर दिया। अब थोड़ा और वेट करना है यहाँ पर प्रोसेस होने के लिए। अब आप लोगों को यहाँ पर एनुअल इनकम डालनी है, आप कोई भी जो भी आपकी एनुअल इनकम हो आप डाल सकते हैं, इससे कोई भी यहाँ पर अंतर नहीं पड़ता, आप कोई भी चूज कर सकते हैं चारों ऑप्शन में से। एनुअल इनकम आप कुछ भी सिलेक्ट कर दीजिए और नीचे ब्लू कलर के बटन पर नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। फिर आप लोगों को डालना है आपका बिजनेस टाइप क्या है, अदर कर दीजिए, बिजनेस अगर एम्प्लॉयमेंट है या बिजनेस जो कुछ भी है वो चूज करके सबमिट कर दीजिए। फिर आप लोगों को यहाँ पर फादर नेम डालना है, जिसका आप लोग अकाउंट ओपन कर रहे हैं उसका फादर नेम डालना है, जेंडर डालना है और मैरिटल स्टेटस डालना है कि मैरिड है अनमैरिड है क्या है वो डाल देना है। तीनों चीजों को मैं फिल कर देता हूँ फटाफट से ये तीनों चीजें को। अब गाइस आपको प्रोसीड के बटन पर क्लिक कर देना है नीचे। अब यहाँ पर ऐड नॉमिनी का ऑप्शन है, आप इसे do it later कर दीजिए क्योंकि नॉमिनी के ऊपर मैंने अलग से वीडियो बनाया, आप चाहें तो बाद में भी इसे ऐड कर सकते हैं अकाउंट ओपन करने के बाद। तो नॉमिनी अभी इंपॉर्टेंट नहीं है, आप बाद में भी ऐड कर लीजिए, कोई इशू नहीं है उसमें। अब आपके सामने देखा आपका केवाईसी फॉर्म देखेगा, जो आपने डिटेल्स भरी है उसके डिटेल्स के फॉर्मेट पे आप सारी इन्फॉर्मेशन चेक कर लीजिए सही है कि नहीं। मैंने प्राइवेसी पर्पज के लिए ब्लर किया हुआ है, आप ब्लू कलर के बटन पर फिर आपको क्लिक कर देना है नीचे, फिर ये लोडिंग लेगा और यहाँ पर देखिए आपके सामने एक और नया पेज आ चुका है। अब यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है, जो आपने पहले डाला था आधार कार्ड नंबर, वैसे ही आपको यहाँ पर भी आधार कार्ड नंबर डालना है और यहाँ पर सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है, इस बॉक्स को टिक करके, एक बॉक्स बना हुआ है उसके ऊपर। और फिर उसके बाद आपके यहाँ पर एंटर ओटीपी, ओटीपी अब आपके नंबर पर आएगा जो आधार से लिंक है, तो उस नंबर पर ओटीपी जो आया वो फिल कर दीजिए। और फिल करने के बाद यहाँ पर सबमिट ओटीपी पर क्लिक करना है, वेरीफाई ओटीपी पर। अब देखिए आपका यहाँ पर पूरा प्रोसेस हो चुका है अकाउंट ओपनिंग का, यहीं तक था प्रोसेस। अब आप लोगों को देखिए यहाँ पर स्क्रीनशॉट मैं कर लेता हूँ, सात वर्किंग डेज के लिए वेट करने को बोला क्योंकि ये केवाईसी वेरीफाई होने के जाता है angel one टीम के पास। अब angel one टीम आपका यहाँ पर वेरीफाई करेगी ये सारी डिटेल्स को। मेरे में मैसेज आ चुका है कि थ्री वर्किंग डेज तक के अंदर या सेवन वर्किंग डेज के अंदर आप लोग को angel one टीम से रिव्यू होने के बाद वेरिफिकेशन मिल जाएगा। तो गाइस मेरे केस में आप लोग देख सकते हैं मेरा सेम डे क्लाइंट आईडी आ गया था, यहाँ पर देखिए क्लाइंट आईडी आ चुका है। आपको स्क्रीनशॉट में लगा देता हूँ। तो ये क्लाइंट कोड है जो आप लोगों को ले लेना। आप लॉगिन कैसे करना है ऐप पे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको angel one ऐप को दोबारा से ओपन करना है। ओपन करने के बाद इस बार आप लोगों को यहाँ पर गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है, mobile number डालना है जो आपने पहले डाला था अकाउंट ओपन करते टाइम, और फिर उसमें आएगा ओटीपी, वो ओटीपी डाल दीजिएगा। फिर सेट पासवर्ड का ऑप्शन आ रहा है, ये मैं हटा देता हूँ नोटिफिकेशन। पासवर्ड आपको ऐसा डालना है जिसमें अल्फाबेट भी हो, न्यूमेरिक भी हो, कोई स्पेशल कैरेक्टर जैसे कि परसेंटेज, हैश, ये सब कोई स्पेशल कैरेक्टर भी हो, ऐसा पासवर्ड आपको स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड बनाना है एक, और सेट दोबारा से एक और बार पासवर्ड डालना, री एंटर करना है।
यहाँ पर इसे आप स्किप कर दीजिए, राइट साइड में ऊपर ऑप्शन आ रहा है स्किप का, उस स्किप के बटन पर क्लिक कर दीजिए। ये बायोमेट्रिक मांग रहा है बस। अब आपका देखिए यहाँ पर ऐप लॉगिन हो चुका है पूरे तरीके से, आपका अकाउंट सक्सेसफुली एक्टिवेट हो चुका है। और जो मैंने बेनिफिट्स का आप लोगों को बताया था वो सारे बेनिफिट्स आप लोग देख सकते हैं। मैं स्क्रीनशॉट लगा देता हूँ, आपको सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। साथ ही साथ पाँच सौ रुपये का बोनस मिलेगा, आपको brokerage में डिस्काउंट मिलने वाला है गारंटीड। तो गाइस।